hii friends, आज हम बात करने वाले हैं ghani dadi या beard को सात दिन में कैसे उगा सकते हो। आज के समय में हर यंगस्टर का एक ही सपना होता है कि उसकी लंबी और ghani dadi हो, क्योंकि आपकी दाढ़ी घनी और लंबी होती है तो आपकी खूबसूरती में चार चांद लग जाते हैं। वैसे तो beard यानी कि दाढ़ी 16 की उम्र में आना शुरू हो जाती है और 18 तक आते आते वह पूर्ण रूप से उगाती है, पर कुछ युवाओं के हार्मोन्स या फिर अन्य कोई कमी की वजह से beard ग्रो नहीं हो पाती, जिससे उनके कई बार beard उनके स्मार्टनेस पर असर डालती है। हम इस video में कुछ नेचुरल तरीकों के बारे में बात करेंगे जिससे कि आपकी beard एकदम ग्रो होने लगेगी। आपको कोई भी सप्लीमेंट या फिर कोई भी ऑयल लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप video को पूरा देखिए, कोई भी पॉइंट को मिस मत करिए। सबसे पहला तरीका आता है, आपको सबसे पहले कोई भी जनरल स्टोर या फिर पंसारी की दुकान से आपको एक फिटकरी का टुकड़ा लाना है और इस फिटकरी को पानी में भिगोकर जहां आपको beard को ग्रोथ करना है वहां लगाना है। लगभग दो से तीन मिनट मसाज करने के बाद आपको आधे घंटे इसको ऐसे ही रखना है और बाद में आपको धो लेना है। फिटकरी से दोस्तों होगा क्या कि फिटकरी आपके beard के फॉलिकल्स को खोलकर बहुत तेज़ी से इसको ग्रो करने में मदद करती है, जिससे कि आपके बाल भी मोटे होते हैं। अगला पॉइंट आता है होम रेमेडी। इसमें आपको घर पर ही बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी तैयार करना है। इसे बनाने के लिए आपको एक मीडियम साइज का प्याज को काट कर मिक्सर में पीस लेना है और फिर उसे तवे पर लो फ्लेम पर हल्की आंच पर पकाना है और उसमें आधा कटोरी कोकोनट ऑयल को मिला देना है। जैसे ही आपका प्याज लाल हो जाए तो उसे कपड़े की सहायता से या फिर छलनी की सहायता से आप छान लें और इस तेल को अब आपको रात को सोने से पहले और सुबह नहाने के पहले आपको लगाना है और केवल एक सप्ताह में ही आपको रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएंगे। तीसरा पॉइंट आता है, यदि आपकी beard यानी कि दाढ़ी हल्की आ रही है तो आपको हफ्ते में एक बार क्लीन शेव जरूर करना चाहिए, क्योंकि क्लीन शेव करने से आपके जो भी पतले बाल हैं वो जल्दी से ग्रो होने लगते हैं और मोटे होने लगते हैं। क्योंकि क्लीन शेव बिल्कुल जड़ से यदि बालों को काटेगी तो वापस जो उगता है वो थोड़ा अच्छा बाल उगता है और वह काले और मोटे अच्छे दिखाई देने लगते हैं। यदि आप beard ग्रोथ के स्टेज पर हो तो सप्ताह में एक बार क्लीन शेव जरूर कराएं। अब बात करते हैं हार्मोन्स की। आपकी अपनी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को बढ़ाना होगा, जिसमें आपको टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का ज़्यादा होता है उस व्यक्ति की beard जल्दी आ जाती है। जिनमें टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम होता है उनकी beard थोड़ा लेट आती है। तो ऐसा क्या किया जाए कि आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ जाए। इसे बढ़ाने के लिए आप यदि मास्टरबेट करते हैं तो आपको तुरंत इसको बंद कर देना चाहिए, तो फिर आपका टेस्टोस्टेरोन काफ़ी तेज़ी गति से बढ़ने लगेगा। और दूसरी बात, आप यदि जिम नहीं जाते हो या फिर वर्कआउट नहीं करते हो या फिर कोई भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते हो तो आप आज से ही शुरू कर दें। कोई भी फिजिकल एक्टिविटी, गेम्स, स्पोर्ट या फिर कुछ भी आप करिए, पर फिजिकल एक्टिविटी ज़रूर करें। इससे भी आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन अच्छे से बढ़ेगा। और अपनी डाइट में एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि आपको प्रोटीन ज़्यादा से ज़्यादा लेने की कोशिश करना है, जिससे भी आपकी हार्मोन्स को बैलेंस होने में मदद मिलती है। पांचवा और लास्ट पॉइंट आता है कि आपको एक रोलर लेना है जिसके दांते छोटे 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 होते हैं और वो नुकीले होते हैं, यानी कि प्लास्टिक का एक ब्रश लेना है, उसमें आपको हल्के हल्के नुकीले टाइप में दांत मिलते हैं, जिसे आपके beard फॉलिकल पर चलाना होता है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन तेज होता है और आप कि beard जल्दी से आने लगती है। यदि आपका ब्लड सर्कुलेशन तेज़ रहेगा तो beard आने के चांस बढ़ जाते हैं। तो आप इस ब्रश को ऑनलाइन या ऑफलाइन भी ले सकते हो। तो दोस्तों मैंने कुछ पांच इफेक्टिव तरीके आपको बताए जिससे कि आपकी beard जल्दी से ग्रोथ होगी। दोस्तों इनको अपनाएं और एक हफ्ते में रिजल्ट को देखें। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहते हैं। धन्यवाद।